क्या आपको पता है झाड़ू पर तेज़पत्ता रखने से क्या होता है? अगर नहीं तो आज का वीडियो बहुत ज़्यादा अमेजिंग होने वाला है। हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब अच्छे ही होंगे। तो आज फिर लेकर आ गई हूँ किचन के ऐसे हैक्स एंड टिप्स जो यूज़फुल भी हैं, साथ ही आपका समय और पैसा दोनों की बचत करेंगे। तो चलिए बिना किसी देर के टिप्स नंबर वन स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पे ना मैंने ओल्ड टी शर्ट लिया हुआ है, ठीक है। ये बच्चे का ओल्ड टी शर्ट था जो पुराना हो गया है, इसका कलर भी डल हो गया है और अब ये पहनने के जैसे लायक नहीं है बिल्कुल भी। तो मैं क्या कर रही हूँ, मैंने एक सीज़र ले लिया है और सीज़र की हेल्प से ना मैं कुछ इस तरीके से इसको काट लूँगी, ठीक है। इस तरीके से काटना है आपको, अच्छी तरीके से काट लेना है। देखिए बच्चों के जो पुराने कपड़े होते हैं या किसी के भी पुराने कपड़े होते हैं तो जैसे इस कुछ कभी समझ नहीं आता ना इन कपड़ों का, जैसे क्या करें। देखिए हम ये किसी को दे भी नहीं सकते पहनने के लिए क्योंकि ऑलरेडी इतने डल हो चुके हैं। तो आपको क्या करना है ना, जितने भी पुराने आपके पास ओल्ड टी शर्ट है उसको ना कुछ इस तरीके से आपको काट लेना है, ठीक है। ज़्यादा बड़े बड़े पीसेस नहीं करना है आपको, कुछ छोटे छोटे पीसेस आपको इस तरीके से कट कर लेना है। सीज़र की हेल्प से अच्छी तरीके से काट लेना है। तो देखिए जैसे कि मैंने ये टी शर्ट को काट लिया है और इसका एक बेस्ट यूज़ मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा और आपके बहुत ज़्यादा डेली रूटीन के लिए काम आने वाला है। एक मैंने इस तरीके का ज़िप लॉक बैग ले लिया है और ये जो टी शर्ट था ना, मैं इसको इस तरीके से ज़िप लॉक बैग के अंदर कर दूँगी। और जो इसका ये वाला पार्ट है ना, इसको पहले तो आपको निशान लगा लेना है, फिर अच्छी तरीके से काट लेना है। मैंने ऐसे रफली काटा है। अब देखिए ये कितनी आसानी से इसमें जो कपड़ा था ये ईजीली निकल रहा है। आपका जो बैग है ना, आप इसको हैंग भी कर सकते हैं, ठीक है। आपका जो किचन का सिंक है उसके नीचे वाला जो एरिया एरिया होता है वहाँ पर इसको जो है हैंग कर दीजिए। अब देखिए आप क्या कर सकते हैं, आपका जो गैस का चूल्हा है ना, गैस के चूल्हे पर देखिए इस तरीके से ऑयल गिरा हुआ है, किसी भी तरीके की कोई चीज़ गिरी हुई है तो आप आसानी से आपका जो गैस का चूल्हा है ना उसको क्लीन करने के लिए इसको यूज़ जो है कर सकते हैं। आप देखेंगे बहुत अच्छी तरीके से जितना भी ऑयल होगा ईजीली साफ़ हो जाएगा। साथ ही आपका जो किचन का काउंटर टॉप है ना, आप उसको भी क्लीन कर सकते हैं। तो कितना बेस्ट आइडिया है ना इस तरीके से आप जो आपके पुराने जितने भी कपड़े हैं ना उसको छोटे-छोटे पीसेस में ना काट के एक बैग में रख लीजिए, अपने किचन में रख लीजिए और जब भी आपको किचन को क्लीन करना हो तो क्लीन करके अब आप इसको फेंक सकते हैं। देखिए फर्स्ट टिप मैं स्टार्ट कर रही हूँ। जब भी हमारे घर में देखिए कैंडल होती है, बर्थडे कैंडल हो या इस तरीके की कैंडल जो छोटी-छोटी सी हो जाती है ना, फिर हम उसे जो है फेंक देते हैं या यूज़ में नहीं लेते हैं। तो आज एक ऐसा तरीका आपके साथ में शेयर कर रही हूँ जो आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाला है।
जितनी भी छोटी छोटी सी कैंडल्स थी मेरे पास, उसको मैंने कुछ इस तरीके से ना छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है, ठीक है। अच्छी तरीके से काट के अब हम क्या करेंगे, गैस स्टोव की तरफ पहुंचेंगे और एक मैंने ये बर्तन लिया है जो पुराना सा था, तो इसमें मैं ना गैस को स्लो पे रखा है मैंने गैस के फ्लेम को, और इसको देखिए मैं कुछ इस तरीके से गर्म कर रही हूँ। ये अच्छी तरीके से ना मेल्ट होने लगी है, तो गैस को मैं ऑफ़ कर लूँगी। अब यहाँ पर मैं ऐड करने वाली हूँ वैसलीन, ठीक है। तो वैसलीन हमें एक चम्मच लेनी है। एक चम्मच वैसलीन लेने के बाद अब यहाँ पर ना मैं ऑयल का यूज़ कर रही हूँ, ठीक है। आप कोकोनट ऑयल यूज़ कर सकते हैं। तो एक चम्मच मैंने ऑयल लिया है और इसको बहुत अच्छी तरीके से ना हम गर्म कर लेंगे। तो ये अच्छी तरीके से गर्म हो चुका है। अब इसका किस तरीके से इस्तेमाल करेंगे ये बहुत ज़्यादा अमेजिंग है। वीडियो पर एंड तक बने रहिएगा। आपको क्या करना है ना, जब आपको लगे ये हल्का सा गुनगुना हो गया है तो किसी भी इस तरीके की कंटेनर है आपके पास, वैसलीन का ही हो, तो इसमें आप रख दीजिए। देखिए गर्मियाँ शुरू हो गई हैं, आपको पता है गर्मियों में ना हमारे होंठ फटने लगते हैं, जिसके वजह से ड्राई होकर ना खाल छूटने लगती है, तो बहुत ज़्यादा ना तकलीफ़ होती है। तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं आपके होठों पर। आप देखेंगे आपके जो होंठ ड्राई होकर फट रहे हैं ना, होंठ का स्किन निकल रहा है, तो वो इससे जो है ख़त्म हो जाएगा। बेस्ट है, ज़रूर से कीजिएगा।
अब देखिए जो हमारा लौकी होता है इसको हम इस तरह से देखिए छीलते हैं। देखिए जिस तरीके से मैं छील रही हूँ, तो इससे क्या होगा, एक तो छीलने में भी बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, नंबर एक। नंबर टू क्या होगा कि इसका जो छिलका है वो बहुत ही ज़्यादा मोटा कटेगा, जिससे हमारी आधे से ज़्यादा तो लौकी वेस्ट हो जाएगी। तो आज एक ऐसा ज़बरदस्त ज़बरदस्त टिप मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ, ये तो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। देखिए कितना मोटा छिलका हटा हुआ है इसका। तो ये जो टिप शेयर कर रही हूँ ना, कसम से आपके लिए बहुत ज़्यादा अमेजिंग होगा। देखिए छुरी चाकू जो भी है ना, उसको इस तरीके से आपको करते जाना है और आपका जो छिलका है ना सारा का सारा, देखिए वो खुद ब खुद हटता जाएगा। देखिए इस तरीके से छुरी को इस पर घुमाते जाना है और जितना भी छिलका होगा सारा हट जाएगा। अब जितनी भी ढेर सारी लौकियाँ हैं आपकी, आप लौकी को इस तरीके से काटो, बिल्कुल भी आलस नहीं आएगा। हज़ारों किलो आप लौकियाँ इतनी आसानी से काट लेंगे और इतना अच्छा भी लगेगा आपको काटने में। और जो छिलका होगा वो एकदम पतला सा निकलेगा। देखिए कितनी आसानी से कट रही है, एकदम एकदम इजीली कट जा रहा है। इसका जो छिलका है एकदम आसानी से हट जा रहा है और एकदम जल्दी जल्दी हो रहा है। देखिए कितनी आसानी से हो गया और कितना पतला सा छिलका निकला है। लौकी हमारी ज़रा सी भी वेस्ट नहीं हुई है। बेस्ट टिप है। देखिए जो हमारा टमाटर होता है, कभी ऐसा होता है हमको टमाटर का जो है सलाद बनाना होता है तो हमें बारीक बारीक टमाटर चाहिए होता है, या कभी हम कोई भी सब्ज़ी में टमाटर यूज़ कर रहे हो तो अगर मोटा ज़्यादा टमाटर होता है तो वो टेंडर नहीं होता। तो आप क्या कर सकते हो, जो आपका ग्रेटर है ना उसमें देखो इस टाइप का एक ब्लेड लगा हुआ होता है, तो इससे आप किलो भर, किलो के किलो जितने भी टोमेटोज़ हैं ना आपके, वो सारे आप इसे काट सकते। इतना पतला टमाटर कटेगा, आप देखेंगे एकदम पतला कटेगा। अब आप इसको सब्ज़ी में भी डालोगे आसानी से ये एकदम टेंडर हो जाएगा। आपको टोमेटो का प्योरी भी बनाने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। और टोमेटो के स्लाइस आप देख सकते हैं कितने पतले कटे हैं। देखिए फूड कंटेनर्स जो हमारे पास होते हैं, देखिए हर किसी के पास ये कभी हम कोई खाना वगैरह लेकर आते हैं तो साथ में आ जाते हैं। तो वही एक फूड कंटेनर मैंने यहाँ पर लिया है और इसको मैंने क्या किया है ना, एक पेचकस के साथ में उसको थोड़ा गर्म कर लिया था और इस पर मैंने होल करना स्टार्ट कर दिए। देखिए इस तरीके से इस पर मैंने होल कर दिए हैं। अब मैं क्या करूँगी, नीचे का जो इसका तला था उस पर मैंने होल कर दिए। अब जो इसके ऊपर के साइड में जो इसका किनारा है तो दो साइड इसके किनारे पर भी मैं होल करने वाली हूँ। देखिए एक इस किनारे पे करूँगी और एक इसके सामने ही वाले किनारे पे करूँगी। तो उसके लिए मैंने देखिए इसे पेचकस को गर्म कर लिया है। अब देखिए इस तरीके से होल करूँगी और सेकंड होल जो होगा सेम इसके सामने वाला जो एरिया है, देखिए ये वाला पार्ट जो है यहाँ पर होल करना है, ऊपर के साइड साइड पे आपको करना है। देखिए इस तरीके से आप देखिए मैंने इसको आसानी से कर दिया है। देखिए एकदम अच्छी तरीके से इसमें होल हो गया है। अब आगे इसमें क्या करना है वो भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अब देखिए मैंने एक लास्टिक ले लिया है, पतला वाला लास्टिक लिया है। अगर आपके पास कोई डोरी है तो वो भी चलेगा। तो मैंने क्या किया है, इसको इस तरीके से लास्टिक जो हमारा है छोटा सा हिस्सा, कम से कम एक बालिश का हिस्सा मैंने लास्टिक का लिया है। अगर आपके पास डोरी है तो थोड़ी सी आप डोरी जो है बड़ी कर लीजिए। और जो किनारों पर आपने होल किया था वहाँ पर इस तरीके से आपकी जो ये लास्टिक है इसको आपको टाइटली एकदम इसको बांध देना है। देखिए इस तरीके से एकदम टाइटली बांध देना है। अब देखिए इसका हम इस्तेमाल कहाँ करने वाले हैं, बहुत अमेजिंग है। देखिए क्या करना है, ये मैं आ गई हूँ अपने किचन के पास और देखिए यहाँ पर मैंने इसको इस तरीके से लटका दिया है। अब देखिए जो हमारे बर्तन धोने का स्पॉन्ज वगैरह होता है या बर्तन धोने का जो हमारा बार होता है उसको हम आसानी से देखिए इसमें लटका सकते हैं। साथ ही अगर आप बर्तन वगैरह धो रहे हैं तो बर्तन में चाय पत्ती वगैरह को छानने के लिए भी आप इसको एज अ स्ट्रेनर के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
नेक्स्ट देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने तेज़ पत्ता लिया है, छः से सात तेज़ पत्ता लिया है और इसको मैंने मिक्सी के जार में ऐड कर रही हूँ। और साथ ही मैं यहाँ पर ऐड करने वाली हूँ हल्दी और नमक ऐड करने वाली हूँ मैं यहाँ पर। तो एक चम्मच के करीब मैंने यहाँ पर नमक ऐड किया है और आधा चम्मच हल्दी ऐड की है। अब हम क्या करेंगे, इसका फ़ाइन सा पाउडर बनाकर तैयार कर लेंगे। जब इसका फ़ाइन सा पाउडर बनकर तैयार हो जाएगा ना, तब मैं आपको बताऊंगी कि हम क्या करेंगे। तो आपको क्या करना है, आपके घर की देखिए जो झाड़ू होती है ना, तो ये जो हमने बनाकर पाउडर तैयार किया है, आपके जो झाड़ू है, झाड़ू पर ना आप इस तरीके से छिड़क दीजिए। आपने देखा होगा गर्मियाँ शुरू हो गई, गर्मी में ना झाड़ू पर बहुत ज़्यादा चींटियाँ लगना स्टार्ट हो जाती हैं। तो आप इसको लगाकर छोड़ देंगे तो जितनी भी चींटी अगर झाड़ू पर लगती है तो वो नहीं लगेगी।